हरे कृष्णा, राधे राधे, जय श्री श्याम दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और आप सभी अपना बहुत ध्यान रख रहे होंगे। सो, यहाँ पर देखिए हमारे माधव ने आज कितनी प्यारी सी ड्रेस पहनी है और ये पजामा ड्रेस मैंने पहनाया है, नीचे पजामा पहनाया हुआ है और ऊपर से ये कमर काचनी है जो कि काफ़ी हैवी बनाई थी मैंने और लंबी वाली जो कमर काचनी होती है वो वाली बनाई थी मैंने। सो, यहाँ पर मैंने माधव को ड्रेस पहना दी है, स्नान करवा दिया था और अब मैं कर रही हूँ madhavkashringar. सो, वो श्रृंगार आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिए। बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की जय, माधव सरकार की जय। तो यहाँ पर हमारे माधव ने गले में पहना है चौकर सेट जो कि मल्टी कलर का है और उसके साथ में ये बड़ी वाली मैंने माला पहना दी है जो कि पिंक फ्लावर्स में है और मोतियों में है। तो यहाँ पर जो ये माला है इसको अच्छे से सेट करने के लिए यहाँ पर मैं मोम का यूज़ कर रही हूँ। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। हे नाथ नारायण वासुदेवा, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। तो अभी हाथों में मैंने कंगन पहना दिए हैं। गले में मैंने जो चौकर सेट पहनाया है वो मल्टी कलर का पहनाया है और हाथों में कंगन भी मैंने मल्टी कलर के ही पहनाए हैं। तो ये मल्टी कलर मैं कलेक्शन में ज़रूर रखती हूँ। राधा माधव का जो श्रृंगार का सामान है उसमें मल्टी कलर की ज्वेलरी मैंने ऐड कर रखी है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ड्रेस वगैरह जो होती है वो किसी भी कलर की हम पहना देते हैं, बट ऐसा हर समय नहीं रहता है कि ड्रेस से मैचिंग की ही ज्वेलरी हो। तो उसके लिए मैंने आप सभी को ऑप्शन में बता रखा है कि आप इस तरह से मल्टी कलर की ज्वेलरी है और मोतियों की ज्वेलरी है, इस तरह से आप अपने बाल गोपाल जी की जो ज्वेलरी कलेक्शन है उसमें ज़रूर रखिए। सो मैंने यहाँ पर मल्टी कलर का सेट पहनाया है और उसके साथ में हाथों में कंगन पहना दिए हैं। और ये है पगड़ी हमारे, सॉरी, मुकुट, झरकन का मुकुट जो कि मोतियों में है और वो भी मल्टी कलर में है। तो देखिए कितने अद्भुत लग रहे हैं, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। और ये जो पटका है ना, इसको मैं सेटअप करूँगी, बट देखती हूँ अगर अभी हो जाता है तो कर लेती हूँ, नहीं तो फिर जब मैं माधव को उनके सिंहासन पे विराजमान करूँगी उस टाइम पे जो पटका है उसको अच्छे से सेट कर दूँगी, क्योंकि पटका जो होता है ना वो बैक साइड से सेट करना पड़ता है, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है और कई बार उठाना पड़ता है। जैसे माधव का श्रृंगार कर रही हूँ तो मैं यहाँ पर अलग माधव को बिठाकर और फिर श्रृंगार कर रही हूँ। तो कुछ इस तरह से ये पटका सेट करूँगी। और आप सभी को पता है कि जब माधव को आसन पे बिठाऊंगी तो फिर एक बार बिठा देते हैं तो फिर वहाँ पर जो ये पटका सेट करूँगी फिर इधर उधर नहीं होगा, एक जगह फिक्स हो जाएगा अच्छे से। बट मैं आपको दिखा दे रही हूँ कि किस तरह से मैं पटका सेट करती हूँ। तो यहाँ पर बीच में मैंने हाफ पार्ट में दो पार्ट में पटके को डिवाइड किया है और बीच सेंटर से मैंने पटके को पिनअप किया है। तो ये देखिए आधा पटका हल्का सा नीचे साइड में रहेगा और आधा पटका ऊपर की साइड में रहेगा। कुछ इस तरह से मैं पटका सेट करती हूँ। सो चलिए अभी मैंने आपको एक बार करके दिखा दिया है, तो चलिए एक बार आपको श्रृंगार दर्शन करवा देती हूँ। फिर इसके बाद मैं माधव को उनके आसन पे विराजमान करूँगी, तभी पटका सही से सेट कर दूँगी। ठीक है जी। तो ये है हमारे माधव सरकार का आज का श्रृंगार। I hope आप सभी को हमारे माधव का श्रृंगार अच्छा लगा होगा। अगर माधव जी का श्रृंगार आप सबको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने फैमिली में, अपने दोस्तों में। ठीक है जी। हरे कृष्ण।